Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. यदि आप भी घुटनों के दर्द, कमर के दर्द या फिर जोड़ों के दर्द से परेशान हैं, उठने बैठने में काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, चलने फिरने में काफ़ी तकलीफ़ें होती है, घुटने से कट-कट की आवाज़ें आती है, सीढ़ियाँ चढ़ने में तकलीफ़ें होती है, दर्द महसूस होता है घुटने में, कमर में दर्द रहता है और यदि आप बैठ गए तो उठने में तकलीफ़ें होती है और यदि खड़े हो गए तो आपको बैठने में तकलीफ़ें होती है।
घुटने
नुस्खा आज जो मैं लेके आई हूँ इससे आपकी ये सभी तकलीफ़ें दूर हो जाएगी। साथ ही ये नुस्खे के सेवन करने से आपकी सभी तरह की कमजोरियाँ दूर होगी। यदि आप सुबह उठते ही हल्का सा काम करने के बाद थका थका महसूस करते हैं तो इससे सभी तरह की थकान भी दूर होगी, अनिद्रा की शिकायत दूर होती है और यदि नसों में blockage होने की वजह से पैर, हाथ, घुटनों या कमर में दर्द हो रही है तो वो भी ठीक हो जाएगी। यानी कि ये सिर से लेकर पैर तक की सभी ब्लॉक नसों को भी खोलने का काम करती है बहुत ही आसानी से।
आपकी
कैल्शियम की कमी की पूर्ति होगी और नब्बे साल तक भी कभी आपको कैल्शियम की कमी नहीं होगी।
तो वीडियो को अंत तक देखिएगा ताकि आपको पूरा जानकारी मिले।
और आप इसका सही इस्तेमाल कर सके। तो ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि सभी को इससे फ़ायदा मिले। यदि आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन क्लिक कर लें ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो और देखते हैं कि ये रेसिपी को, ये रेमेडी को किस तरह से तैयार करना है। ये बहुत ही पुराना नुस्खा है, नानी दादी का बताया हुआ नुस्खा है। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा कारगर, बहुत ज़्यादा हेल्पफुल साबित होने वाली है।
तो इस नुस्खे को बनाने के लिए सबसे पहली चीज़ जो चाहिए है वो है एक गिलास आपको दूध लेनी है। यदि आप ये दूध पहले से गर्म कर चुके हैं तो ठीक है, यदि नहीं गर्म किए तो एक बार आप इसे उबाल लें। तो ये देखिए मैंने इसमें ये पैन में एक गिलास दूध ले लिया है। अब यहाँ पे देखिए हल्दी लेनी है। हल्दी, कच्ची हल्दी बहुत फ़ायदेमंद होती है, इससे आपकी हड्डियाँ मजबूत होती है। दरअसल हल्दी में मौजूद करक्यूमिन जैसे एंटीऑक्सीडेंट हड्डियों के लिए फ़ायदेमंद होती है और ये हड्डियों से रिलेटेड दूसरी बीमारियों जैसे गठिया या फिर जॉइंट पेन से बचने में आपको बहुत मदद करती है, बहुत हेल्पफुल होती है। तो यहाँ पे करीब एक इंच जितना आपको कच्ची हल्दी लेनी है। यदि कच्ची हल्दी नहीं है तो आप इसका आधा चम्मच हल्दी का, प्योर हल्दी का पाउडर लें। यहाँ पे मैंने कच्ची हल्दी एक इंच जितना इसमें ग्रेट करके डाल दिया है। ये आपके हड्डियों की हर प्रॉब्लम से आपको बचा के रखेगा, ये इतनी ज़बरदस्त फ़ायदेमंद होती है। तो ये हल्दी आपको यहाँ एक इंच जितना कच्ची हल्दी मिले तो बहुत अच्छी है। तो एक इंच जितना मैंने यहाँ कच्ची हल्दी को इसमें ऐड कर दिया है। इसमें हल्का सा बॉयल आने दीजिए। हल्का सा उबाल आने के बाद अब यहाँ पे अदरक लेनी है।
उबाल
एक इंच जितना आपको अदरक यहाँ ग्रेट करके ले लेनी है। ये हड्डियों के सूजन को कम करती है, स्वेलिंग को कम करती है, दर्द को कम करती है और साथ ही साथ आपके ग्रीस को बढ़ाने का काम करती है।
होती है।
हड्डियों से जो ग्रीस ख़त्म हो जाती है उस ग्रीस को बढ़ाने का काम करती है। यदि आपके पास सौंठ का पाउडर है तो आप अदरक के जगह सौंठ का यूज़ कर सकते हैं। ये अदरक से भी ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है और अदरक को सुखा करके ही सौंठ का पाउडर को बनाया जाता है। तो यहाँ सौंठ का पाउडर मैंने आधा चम्मच ले लिया है।
और ये दोनों को ही अच्छे से उबाल लेना है। इसे लो फ्लेम में आपको पकाना है फ्रेंड, इस चीज़ का याद रखेंगे। और साथ ही तीसरी चीज़ जो लेनी है वो है दालचीनी। दालचीनी के फ़ायदे की बात की जाए, ये आपके शरीर में कहीं भी यदि ब्लॉकेज हो गई है, नसों में ब्लॉकेज होने की वजह से यदि हड्डियों में दर्द हो रही है, घुटनों में या कमर में दर्द हो रही है, आप चलते फिरते कम है, इस वजह से भी ब्लॉकेज आती है। तो यदि चल नहीं चलने फिरने की वजह से भी यदि कहीं ब्लॉकेज की वजह से दर्द हो रही है तो उस ब्लॉकेज को ये खोलने का काम करती है।
अब अगली चीज़ जो लेनी है वो है काली मिर्च, ब्लैक पेपर। ये आपको आठ से दस दाना ही लेनी है।
इसमें कूट के डाल दे, ये आपके जोड़ों और हड्डियों के दर्द को बहुत ही आसानी से खींच लेती है। सभी तरह के दर्द को ये दूर करेगी। यदि शरीर में कहीं भी सूजन या दर्द हुई है, आसानी से ठीक करने का काम करती है। साथ ही इसके और भी बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। नहीं है वो है आप मिश्री यूज़ यहाँ कीजिए मिठास के लिए, लेकिन चीनी का यूज़ बिल्कुल ना करें। तो मिश्री मैंने यहाँ पे यूज़ किया है। यदि डायबिटीज़ की शिकायत है तो मिश्री को स्किप कर सकते हैं। अब आप अच्छे से पका लें पाँच मिनट तक लो फ्लेम में, उसके बाद आप इसका सेवन कर सकते हैं। तो ये मैंने पाँच मिनट तक अच्छे से इसे उबाल लिया है और अब मैं इसे एक कप में ट्रांसफ़र कर ले रही हूँ।
और ये रेमेडी देखिए फ्रेंड, ये एक ग्लास मैंने यहाँ दूध लिया था, ये एक कप जितना दूध इसमें बचा है। ये ये थोड़ा दूध की मात्रा कम हो गई है क्योंकि ये अच्छे से सभी फ्लेवर इसमें आ चुकी है और थोड़ी सी ये गाढ़ी भी हो गई है ये दूध। तो इसी तरह से आपको तैयार करना है।
करना है।
दिन भर में कभी भी आप इसका सेवन कीजिए, रात में भी सोने से आधा घंटा पहले और खाना का आधा घंटे के बाद आप इसका सेवन कर सकते हैं। और यदि दिन में करना चाहते हैं तो सुबह खाना खाने का आप आधा घंटे के बाद आप इसका सेवन कीजिए और आप देखेंगे कि आपकी जोड़ों और हड्डियों का दर्द धीरे-धीरे कम होने लगा है, जोड़ों और हड्डियों का दर्द धीरे-धीरे ख़त्म होने लगा है।
तो अधिक से अधिक इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि सभी को इससे फ़ायदा मिले और वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करके अपना ढेर सारा प्यार दीजिए। Stay safe and stay healthy.